हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं लेके आई हूँ सिंपल और कड़क चाय की रेसिपी। और सर्दियों का दिन हो और चाय तो बनता ही हर किसी घर में। तो सिंपल और कड़क चाय आज हम बनाएँगे बिल्कुल झटपट और बहुत ही ये टेस्टी लगेगा आपको पीने में। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएँ चाय, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आती है हमारी बनाई गई रेसिपी तो आप दूसरों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो आइए हम कड़क चाय झटपट बनाते हैं और ये बहुत बनाना आसान है आप सभी के लिए भी और हमारे लिए भी। तो देख लेते हैं कि कैसे बनेगा कड़क चाय।
रोज़ाना सीखें कुछ नया बनाना विद रोज़ाना खाना। सब्सक्राइब कीजिए रोज़ाना खाना को और प्रेस कीजिए इस नोटिफिकेशन बेल को ताकि आपको मिलते रहे हमारे डिशेस और रेसिपीज़ की नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस।
सिंपल और कड़क चाय बनाने के लिए देखिए सबसे पहले एक पेन ले लें, उसमें डालें आधा कप पानी। आधा कप पानी डालना दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद जैसे ही पानी गर्म हो जाए उसमें एक भर के चम्मच, खाने वाला चम्मच से डालें चाय पत्ती। चाय पत्ती में से जैसे उबाल आने लगे आप इलायची और अदरक और एक छोटा सा तेज पत्ता और दो तीन काली मिर्च को कूट के डाल लें। मैं यहाँ पे डाल ली हूँ। अब इसे हल्का सा आप हिलाते हुए अच्छा से खौला लें तीन से चार मिनट तक। और देखिए जैसे ही खौलने लगेगा हम एक कप दूध डाले हैं। ये नॉर्मल दूध है, आप चाहें तो गर्म दूध भी ले सकते हैं। तो देखिए दूध डालने के बाद में हमें इसे अच्छे से उबाल लेना है। यानी कि देखते हैं कोई कोई चाय बनाता है, चाय कच्चा ही रहता है, वो पीने में बिल्कुल मज़ा नहीं आता है। और कड़क चाय हर किसी को पसंद है। तो देखिए कड़क चाय बनाने के लिए थोड़ा सा चाय पत्ती ज़्यादा डालना पड़ता है और इसे ज़्यादा उबालना पड़ता है। तो देखिए जैसे कि हम एक उबाल आ गया चाय में, तो इसे हम फिर से इसे छन्नी से चला देंगे। इसी तरीके से हम एक से दो बार और उबाल आने देंगे। उसके बाद हमारा जो चाय है बन के रेडी हो जाएगा। तो ये जो बना रही हूँ मैं चाय बिना चीनी का बना रही हूँ, तो आप इसे शुगर फ्री भी कह सकते हैं क्योंकि ये शुगर फ्री ही है। तो आप चाहें तो इसे आसानी से बना सकते हैं शुगर फ्री, अगर आप चाहें तो चीनी डाल के भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा कड़क चाय बिल्कुल इलायची का फ्लेवर वाला और अदरक का फ्लेवर वाला रेडी है। तो आप इसे बस गर्मा गर्म आप छान लें और आपका जो चाय पीने का मज़ा है ना दोस्तों, वो दो गुना बढ़ जाएगा। तो मैं यहाँ पे जैसे कि बताई चीनी नहीं डाली हूँ, मैं बगैर चीनी के बनाई हूँ, यानी कि शुगर फ्री बनाई हूँ। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें और ये कड़क चाय एक बार पिए, आप सभी को पसंद आएगा बहुत। आपको ये अगर शुगर फ्री चाय पसंद आई हो, हम जिस तरीके से बनाए हैं बिल्कुल ये कड़क है, आप पियेंगे तो आपको बिल्कुल एहसास ही नहीं होगा कि इसमें चीनी नहीं है। तो जो हेल्थ के लेकर लोग परेशान रहते हैं, जो चीनी नहीं खाना चाहते, उनके लिए बहुत ही बढ़िया ट्रिक है ये और बहुत स्वादिष्ट चाय भी लगेगा उनको। तो आप भी बनाएं, पिएं और अपना राय हमें बताएं कि आपको हमारा कड़क चाय बनाने का तरीका कैसा लगा दोस्तों। तो हम मिलते हैं एक नई रेसिपी में नए टेस्ट के साथ। जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।